ये नए तरीके के मूली की सब्ज़ी बड़े क्या बच्चे भी मांग मांग के खाएँगे। बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होता है। स्पेशली इसे हम सर्दियों के मौसम में ही खाते हैं। तो ताज़े और हरे मूली की सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैं तीन मीडियम साइज़ की मूली ले ली हूँ, जो थोड़े सॉफ्ट होते हैं। हमें बड़े साइज़ की मूली नहीं चाहिए, हमें मीडियम साइज़ की मूली चाहिए। और उसे फोक के हेल्प से हम इस तरह से गूंथ लेंगे। आप देख सकते हैं, चारों तरफ़ से इस तरह से फोक से आप कर लीजिए। इससे क्या होता है, मूली के अंदर सारे मसाले बहुत अच्छे तरीके से चले जाते हैं। तो आप अपने कन्वीनियंट के हिसाब से इसे कट कर लीजिए। थोड़े बड़े या छोटे जिस हिसाब से भी आपको पसंद है, उसे कट कर लेंगे हम और फिर हम एक इसे बड़े कटोरी में ट्रांसफ़र करेंगे। और इसमें हम ऐड करेंगे कुछ हमारे मसाले। यहाँ पे मैं आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधे से कम नमक, वन फोर्थ चम्मच मैं ले रही हूँ हल्दी और यहाँ पे मैं 10 से 12 काली मिर्च है जिसे ताज़ा हम कूट लिए हैं। अब यहाँ पे ऐड करेंगे हम बेसन, एक चम्मच बेसन ली हूँ। इसी के साथ ऐड करेंगे यहाँ पे दही। यहाँ पे मैं फ्रेश दही ली हूँ, खट्टा बिल्कुल भी नहीं है। तो चार चम्मच दही ऐड करके इसे मिक्स कर लेंगे। अगर दही खट्टी है तो आप एक से दो चम्मच ही ऐड करिए। तो सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाने पे उसके बाद दो हरी मिर्च इस तरह से मैं लंबा चीर दी हूँ और उसे भी हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसे ढक के रेस्ट के लिए रख देंगे। जब तक ये रेस्ट हो रहा है, तब तक हम एक दूसरे कटोरी में यहाँ पे मैं दो चम्मच ले ले रही हूँ पीला सरसों। आप यहाँ पे काला सरसों भी यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ ऐड कर देंगे यहाँ पे कम से कम पंद्रह लहसुन की कलियाँ। इसमें लहसुन थोड़ा ज़्यादा यूज़ होता है। तो पंद्रह से सोलह लहसुन की कलियाँ ले लेंगे। एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे मैं दो दो हिस्सों में कट कर ली हूँ। और एक चम्मच भर के यहाँ पे डाल रही हूँ मैं धनिया पाउडर और आधा चम्मच डाल रही हूँ मैं जीरा पाउडर। ये सारे मसाले को हम थोड़ा सा पानी डालते हुए एक गाढ़ा पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बिल्कुल फाइन होना चाहिए। इसके बाद हम एक पैन ले लेंगे, उसमें मैं सरसों का तेल ली हूँ, दो बड़े चम्मच। तेल के गर्म होते ही हम जो सरसों और लहसुन का पेस्ट था वो डालेंगे और इसे हमें बहुत अच्छे तरीके से भुनना है। लो टू मीडियम फ्लेम में हमें इसे भुनना है कि ये मसाला जले नहीं। तो आप देख सकते हैं ये ऑयल जो है अलग से सेपरेट हो गया है। कम से कम पाँच छः मिनट तक भुनने के बाद इसे हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। एक दो मिनट ढकने के बाद हम देखेंगे ये कलर थोड़े से ब्राउनिश हो गए हैं। तो इसे हम थोड़ी देर और चला लेंगे। आप देख सकते हैं इसमें से कितने अच्छे तरीके से ऑयल जो है सेपरेट हो गया है। तो यहाँ पे मैं कुछ हरे और ताजे मूली के पत्ते यूज़ कर रही हूँ। मूली के पत्ते बिल्कुल ताजे और सॉफ्ट होने चाहिए। अगर पीला, पीले पत्ते हैं उसे हटा दीजिए और अगर आपको नहीं पसंद है मूली के पत्ते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं।
तो मूली के पत्ते डालते हुए यहाँ पे मैं थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी डाली हूँ। ध्यान रखिएगा, हमने जो मूली को मैरिनेट किया है, उसमें भी हम नमक डाले थे। तो उस हिसाब से हम इसमें नमक और हल्दी डालेंगे। नमक डालने से मूली के पत्ते बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। तो इसे भी हम बहुत अच्छे तरीके से सॉफ्ट होने तक भुन लेंगे। एक दो मिनट भुनने के बाद इसे भी हम ढक के पकाएँगे। ढक के पकाने से मूली के पत्ते बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। एक मिनट में, एक से दो मिनट बाद हम इसे फिर से चला लेंगे। आप देख सकते हैं, मूली के पत्ते गल के बिल्कुल थोड़े से हो गए तो इस स्टेज में जो मैरिनेट किए हुए मूली थे, उसे हम ले लेंगे और कटोरी में जो भी मसाला था, थोड़ा सा पानी डालते हुए उसे भी हम इसमें डाल देंगे। तो ये सारी चीज़ों को भी हम बहुत अच्छे तरीके से पहले भून लेंगे। फ्लेम को इस वक्त आप थोड़ा सा मीडियम कर लीजिए, क्योंकि दही डालने से क्या होता है कि वो भी जो हमारी ग्रेवी है वो ठंडी हो गई है। तो इसे हम चार पाँच मिनट तक भुनेंगे जब तक कि हमारे ये चारों तरफ़ से ऑयल ना सेपरेट होने लगे। जब ऑयल अलग होने लगे, तब हम इसमें एक ग्लास पानी डालेंगे। पानी आपको जितना ग्रेवी ज़रूरत हो उससे आप डबल पानी डालिए, क्योंकि हमें मूली को पानी में ही पकाना है और फिर ये थोड़ा सा गाढ़ा भी हो जाता है बाद में, क्योंकि हम इसमें बेसन डाले हैं। तो एक गिलास भर के मैं यहाँ पे पानी डाली हूँ, गर्म पानी यूज़ करिएगा और फिर इसे ढक्कन लगा के चार से पाँच मिनट के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे। तो चार पाँच मिनट हो गए हैं, आप खुद देख सकते हैं कि हमारी ग्रेवी भी थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है। तो इसे थोड़ी देर और चला लेंगे और चेक करेंगे कि मूली पक गया है कि नहीं। तो ये देखिए, मैं दिखा रही हूँ आपको, ये फोक बहुत अच्छे तरीके से इसमें घुस जा रहे हैं। आप देख सकते हैं तो मूली हमारे बहुत अच्छे तरीके से पक गए हैं और सॉफ्ट भी हो गए हैं। ये देखिए तो ये बहुत टेस्टी ये सब्ज़ी बनके रेडी होता है। तो इसे हम ढक देंगे। अब हम इसके तड़के की तैयारी कर रहे हैं। तड़के के लिए यहाँ पे मैं दो बड़े चम्मच सरसों के तेल में दो तीन पिंच हींग और उसी के साथ वन फोर्थ चम्मच मैं डाल रही हूँ अजवाइन। इसे डालते हुए हम इसमें तड़का डालेंगे। आपको अगर तीखा खाना ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें लाल मिर्च पाउडर भी तड़के में ऐड कर सकते हैं। तो ये हमारी सब्ज़ी बन के रेडी हो गई है। इसे आप रोटी, चावल या पराठे के साथ सर्व करिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए मेरी recipe आपको कैसे लगी। Thank you मेरी recipe को एंड तक देखने के लिए।